धन धन सतगुरु तेरा ही आसरा। जो पिताजी के दर्शन करना चाहते हैं, पिताजी से बात करना चाहते हैं, पिताजी को अपना बनाना चाहते हैं, पिताजी के चरण छूना चाहते हैं, पिताजी के साथ जीवन जीना चाहते हैं, चाहे बहन हो, चाहे भाई हो, चाहे बच्चे हो, पहले वो अपने बुराई छोड़ने के जो प्रण करवाए हैं उनको मिलाएं, उनको चेक करें आपने कितने वचन माने हैं। जब तक पिताजी के वचन नहीं मानते तो पिताजी दर्शन नहीं देते। पिताजी रहते तो अंदर हैं, देखते भी हैं, हमारी सुनते भी हैं। पिताजी हमें सारा दिन देखते रहते हैं, दिन रात हम क्या क्या करते हैं, कहाँ जाते हैं, कब बैठे, कब उठे, कब किससे क्या बात की, सारा देखते हैं पिताजी। फिर पिताजी क्यों नहीं दर्शन देते? क्योंकि पिताजी को ये हमारी जो आदतें हैं ये पसंद नहीं है। किसी का दिल दुखा दिया, किसी की निंदा चुगली कर ली, किसी को गुस्सा कर, किसी के ऊपर गुस्सा आ गया, ये नहीं करने, क्योंकि पिताजी को ये बात अच्छी नहीं लगती, तभी तो दर्शन नहीं देते, ना तो दर्शन दे ना देते। अगर आपने दर्शन करने हैं तो ना तो क्रोध करना, चाहे कोई कुछ भी कहता है, कोई कुछ भी कहता है, कितना भी बुरा बोलता है तो चुप रहना, कोई फर्क नहीं पड़ता चुप रहने में। और ना ही अपने और पराये का फर्क करना। जैसे माँ अपने बच्चे से प्यार करती है, बहुत ही प्यार करती है, इस तरह प्यार ही हर किसी से करना है। कोई भी बेगाना नहीं मानना, सबसे उसी भावना से बात करें जैसे अपने बच्चे से करते हैं। जो सबसे प्यारा होता है, जैसे उसे प्यार करते हैं वैसे ही सबसे प्यार करना है, निस्वार्थ प्यार करना है। कोई भी दुखी दिखे तो उसका दर्द समझना है, ये नहीं कि मेरा दर्द हो तो मुझे कितना फील हुआ और अगले का हो तो उसका फील ही ना हुआ। ऐसे ही फील करना है भी कोई दुखी हो तो ऐसे मैं होता तो इस जगह कैसे दुखी होता, तो ये दुख तो मेरा ही है। तो ये भावना से पिताजी बहुत खुश होते, बहुत खुश होते हैं। और निंदा चुगली बिल्कुल ही ना करें, ना सुने और ना करने दे। मालिक तो ये बात कब से कहलवाते आए हैं, कब से कहलवाते आए हैं, पर मालिक ने तो ये वचन अब बाहर से भी कर दिए हैं।
निंदा का ही नहीं पता चलता निंदा होती क्या है। अपने ही बहन की, भाइयों की, अपने ही परिवार में रिश्ते नातों की ही निंदा करते, उसने मेरे साथ ऐसा किया, उसने ये बोला था। तो ये निंदा है। जो हमारे पास नहीं वो बंदा, उसके पीठ के पीछे से वो कहते सच्चाई है ये, वो सच्चाई भी निंदा है, क्योंकि उसकी, उसने कुछ तो गलत किया होगा, वो गलत तो बता रहे हो ना, क्या वो निंदा नहीं है? वो निंदा है, वो ना करे, ना सुने। अगर कोई कहता है उसने मेरे साथ ऐसा किया, उसकी सुने भी मत ना भाई। जैसा जै, बहन कोई भी है, जैसा है वो मालिक जाने, उसका काम जाने। नहीं हमने सुननी बिल्कुल भी। मालिक के सिवाय कोई भी कानों में आवाज़ ना पड़ने दो। शब्द, ग्रंथ, मालिक के वचन, बस यही सुनो। जितना सुना जा मालिक के अनमोल वचनों को सुनो, वही चलते रहें। ध्यान में बैठो, लगातार बैठो, तो मालिक की आवाज़ आएगी। जब तुम तड़फ के बुलाओगे, मालिक जी आए नहीं अब तक आप, आप जी ने मुझे दर्शन नहीं दिए, मेरे में बहुत कमी है, इसलिए तो आप आते नहीं। अगर कमी ना होती तो आप आई ना जाते, आप दर्शन ना दे देते, ना आपकी आवाज़ सुनाई देती और ना आप दिखाई देते। पिताजी आओ प्लीज, पिताजी प्लीज, आगे आपकी हर बात मानूंगी, हर वचन मानूंगी, प्लीज एक बार आ जाओ। तड़प के तो अरदास करनी, वैराग्य से अरदास करनी, उसको बुलाना, उसको मनाना, और बिल्कुल भी किसी से बिना वजह बात नहीं करनी, क्योंकि बात करते हैं क्या पता पिताजी दर्शन देना चाहते हो और हम बात करते हैं और पता नहीं क्या बात कर जाए और वो गलती ना हो जाए, तो डर लगता है बात करने से, सुनने से डर लगता है। जब पिताजी की आवाज़ आ जाएगी ना, फिर डर लगेगा आपको कि हाय पिताजी की आवाज़ कभी दोबारा ना आए, पिताजी दर्शन दे जाएंगे जब डर लगता है, हाय पिताजी ना दिखे तो, पिताजी ना आए तो फिर क्या होगा, क्योंकि जिया नहीं जाता, दर्शन देने के बाद जिया नहीं जाता उसके बिना, फिर तो प्राण निकलते हैं, खाना नहीं अच्छा लगता, ना नींद आती है। उससे पहले नींद भी आती है, खाना भी अच्छा लगता है, काम धंधे भी अच्छे लगते हैं, बहन भाई भी अच्छे लगते हैं, रिश्ते नाते अच्छे लगते हैं, क्योंकि वही अच्छे लगते हैं। पिताजी तो दर्शन, पिताजी ने तो दर्शन दिए नहीं, पिताजी तो दिखते नहीं, जो दिखते हैं वही प्यारे लगते हैं, वो दिखता ही नहीं है।
लेकिन एक बार अंदर से दिखाई देंगे तो जिया नहीं जाएगा, चैन नहीं आएगा, कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा, सब कुछ फिक्का लगेगा, खाना भी कड़वा लगेगा। इतना प्यार देते पिताजी, कोई काम नहीं करने देते, सारे काम अपने आप करते हैं, जैसे धन्य भगत के करे थे। कोई टेंशन नहीं, कोई गम नहीं, कोई चिंता नहीं। आत्मा तो ऐसे नशी आई रहती है, ऐसे नशी आई रहती है जैसे फूल खिला रहता है, जैसे शराबी को नशा चढ़ता है ऐसा नशा चढ़ा रहता, आंखें भी नहीं खोलने का दिल करता। ऐसी लज्जतें मिलती हैं, सोच भी नहीं सकते। इस दुनिया में तो ऐसी लज्जतें हैं ही नहीं, इतनी लज्जतें हैं अगर वर्णन करके बताया जाए ना, कोई भी चीज नहीं जिसके साथ वर्णन करके बताया जाए। इतना आनंद है पिताजी के दर्शनों में। तो बताओ, पिताजी के दर्शन छोड़ के और हम बाहर फिरते हैं, बाहर क्या है? दुख है, टेंशन है, गम है। बताओ क्यों फिरते हैं बाहर? अंदर जाओ ना अपने घर में। जिसे दुनिया के घर में आके आराम मिलता है, ऐसे ही पिताजी के हम अपने अंदर जाके पिताजी के दर्शन जब करते हैं, वह आराम मिलता है, वह सुख मिलता है, वह चैन मिलता है, वह शांति मिलती है, वह टेंशन नहीं रहती। जब पिताजी से बात होती है, जब आपकी स्टेज से पिताजी से बात हो जाती थी किसी की भी, कितना अच्छा लगता था, कितना अच्छा लगता था। पैर धरती पे टिकते थे। जब अंदर से बात होगी तो पैर टिकेंगे क्या धरती पे? उड़ते फिरते हैं, उड़ते फिरते हैं आत्माएं। एक बार तार जोड़ लो, एक बार तार जोड़ लो, कैसे भी करके जोड़ लो, मेहनत करो, फिर तो नजारा ही नजारा है, फिर मेहनत नहीं करने की जरूरत है। फिर तो ये जो गुरु मंत्र का जाप करते हो, अब ये गुरु मंत्र का जाप भी बंद हो जाएगा, फिर पिताजी से बात शुरू हो जाएगी। गुरु मंत्र का जाप जब तक चलता, जब पिताजी दिखते नहीं, जब तक, जब तक पिताजी की आवाज नहीं सुनाई देती, जब तक चलते हैं। पिताजी की आवाज सुनाई तो बातें होने लगी, पिताजी की हेलो सुनी, पिताजी का, पिताजी बेटा, हाँ बेटा, जब पिताजी बात करने लगे तो फिर गुरु मंत्र थोड़ी ना जपेंगे, फिर तो बात करेंगे पिताजी से, के दर्शन करेंगे बैठ के। तो ये गुरु मंत्र का जाप तब तक है जब तक अंदर से मालिक के नूरी स्वरूप में दर्शन नहीं होते। फिर ये मेहनत करने की जरूरत नहीं है, फिर तो नजारे हैं, बस बातें करो, देखो उसके साथ नजारे लो। फिर तो मालिक जी रूहानी सैर करवाते हैं आत्मा की। वो नजारे हैं, वो नजारे हैं जिसकी तुम कल्पना भी नहीं कर सकते। कर लो कितनी कल्पना कर सकते हो, आपकी कल्पना से परे का प्यार मिलता वहां, कल्पना से परे। या ऐसा भी कोई सामान नहीं धरती पे जो तुम्हें अंदर मिलेगा।
अंदर तो अलग ही नज़ारे हैं, अलग ही खुशियां हैं, अलग ही है सब कुछ, खान पान सब अलग ही है, अंदर सब कुछ है। जैसे पिताजी ने बताया कि सब कुछ अंदर है बेटा तुम्हारे, सच में अंदर है। बिरमा, विष्णु, महादेव, गंगा, जमुना, फल फ्रूट, पिताजी, सब कुछ अंदर है अपने, सब कुछ अंदर, सब, सब शक्तियां अंदर हैं। आप अंदर जाके तो देखो। अब बाहर रहेंगे तो क्या पता चलेगा अंदर में क्या है, अंदर जाओगे तो पता चलेगा ना सच में अंदर है। अब दरवाजा बंद पड़ा है और किसी के सम, आप किसी के घर में क्या सामान रखा है क्या पता चलेगा। तो किसी के घर का तो क्या पता चलेगा, अपने घर का ही नहीं पता, अपने अंदर का ही नहीं पता अपने अंदर क्या क्या है। तो दरवाजा खोलोगे तो ये तो अंदर जाओगे तो ये तो पता चलेगा। तुम ध्यान में बैठोगे, पिताजी से अरदास करोगे, अपने गुनाहों की माफिया मांगोगे, पिताजी जो अवगुण मेरे में है, जो कमियां मैंने की हैं पहले उनकी मुझे माफी दे दे और आगे गलती ना करूं पिताजी, आगे मेरी सहायता कर, रक्षा कर, कोई भी गलती ना हो पिताजी। वादे करो पिताजी से अंदर से, पिताजी प्लीज एक बार माफ कर दे, आगे कोई गलती नहीं करेंगे। कसम खाओ पिताजी के आगे अंदर से, स्वरूप के आगे कसम खाओ, पिताजी हो और तुम हो बस, और कौन है। पिताजी सब सुनते हैं जब तुम वादे करते हो। ये थोड़े कि पिताजी स्टेज पे बैठे तभी वादे कर सकते। क्यों आपके घर में स्वरूप नहीं लगे पिताजी के? क्या वो पिताजी नहीं है? क्या वो पिताजी बात नहीं कर सकते? हाँ, पिताजी स्वरूप में भी बात करते हैं, पिताजी स्वरूप में भी हिलते हुए दिखाई देते हैं, चलते हुए दिखाई देते पिताजी, पर नजर हो ना देखने वाली। अब नजर तो दुनिया को देखती है, तो नजर बनाओ बहन भाइयों, देखो पिताजी को कितने चाहते हैं आत्मा को, कितना प्यार करते हैं आत्मा से। आत्मा के लिए तो आए हैं, क्यों समझाते हैं सत्संग में कि आत्मा मिल जाए, आत्मा को दर्शन हो जाए, तो क्यों बार बार समझाते पिताजी? तो पिताजी की बात मानो और दर्शन करो, क्योंकि पिताजी को सुख होगा। क्योंकि ना तो फिर गम आए ना टेंशन आए, सारे काम पिताजी करवाएंगे बता बता के, ये कर बेटा, ये गलत है, ये सही है, सारे काम पिताजी बताएंगे, तो फिर कोई गलती भी नहीं होगी, कोई टेंशन भी नहीं होगी, और काम भी बनेंगे और दुख भी चले जाएंगे, कर्म भी कटेंगे। पिताजी के बिना है क्या? पिताजी के बिना जीवन बेकार है। चाहे कितना भी कोई दो, कितनी भी किसी पास दौलत है, कितना भी कोई सुंदर है, कितना पढ़ा लिखा है, पिताजी के बिना ये जीवन बेकार है। मैंने जो देखा है वो बताया है, पिताजी के बिना जीवन बेकार है, कोई काम का नहीं है। ये तो भूली हुई आत्मा है जो खुशी रहती, खुश रहती है। जब, जब आत्मा अपने आप को पहचानेगी और पिताजी को पहचान लेगी तब नहीं, तब नहीं रह जाता, तब लगता है ये जीवन बेकार है। उससे पहले कोई नहीं कहता जीवन बेकार है, उससे पहले तो लगता है काम धंधे भी करने हैं, सब कुछ करना है। लेकिन दर्शन होने के बाद सब कुछ अच्छा लग-, नहीं लगता, सब लगता है ये क्या फजूल की बातें हैं, फजूल के काम है, तो ये तो यहीं रह जाने हैं, ये साथ ही नहीं जाने हैं।
जिनके लिए मैं पागल हूँ वो तो मेरे से बात भी करना पसंद नहीं करते, और पिताजी से मैं बात भी नहीं करता, और पिताजी का मैं वचन भी नहीं मानता। पिताजी जब भी मेरे से इतना प्यार करते हैं, पिताजी मेरे को इतना सुख देते हैं, मेरी एक आवाज़ को भी सुनते हैं और वो पूरी भी करते हैं। कितने चमत्कार किए होंगे पिताजी ने, सबको पता है ना। तो अगर आप पिताजी के दर्शन करना चाहते हो तो ध्यान में बैठो, कई कई घंटे लगातार बैठो, आंखें मत खोलो, जब ही ध्यान में जाया जाएगा, क्योंकि दुनिया का ध्यान ही नहीं हट रहा आंखों से, तो पिताजी दिखेंगे कैसे? जब आप दुनिया की चीजों को कम देखोगे, कम बात करोगे, तो ये वो दिमाग से निकलेंगी बातें। वो दिमाग में, दिलो दिमाग में जो दुनियावी बातें छपी हुई है ना, जो काम धंधे छपे हुए हैं, वो ही नहीं निकलते। वो निकले तो पिताजी की आवाज आए, पिताजी दिखाई दे। ये संसार आंखों में समाया हुआ है, इनको निकालो, ये सब झूठा है। और पिताजी सच्चे हैं, पिताजी ही सच्चे हैं, बाकी सब झूठा है। अब कौन कह देगा झूठा है? कोई नहीं मानता इस बात को। ये दुनिया तो नहीं मानती ना, माता पिता बहन भाई सब सच्चे हैं और पिताजी कहते ये झूठे हैं, तो पिताजी ने क्या गलत बोल दिया? ये तो एक जन्म का रिश्ता है और पिताजी का जन्म जन्म का रिश्ता है। बताओ वो रिश्ता प्यारा लगेगा कि ये रिश्ता प्यारा लगेगा? और इस रिश्ते के लिए तो कितने काम धंधे करते सारा दिन, और पिताजी के लिए कितना बैठते हैं। तो सबसे हाथ जोड़कर विनती है, आप पहले पूरा ध्यान दो वचनों पे। वचन सुरक्षा कवच है, पिताजी के वचन हैं जो सुरक्षा कवच है, वो हमारी रक्षा करेंगे, वो हमारे ख्यालों को रोकेंगे, वो पिताजी को मिलाएंगे, वही पिताजी के दर्शन कराएंगे, पिताजी के वचन ही पिताजी के दर्शन कराएंगे। क्योंकि फिर ही मन रुकता है, नहीं मन ये तरह तरह के ख्याल देता है, तो फिर ख्याल देगा तो पिताजी के ख्याल कहाँ से आ जाएंगे, पिताजी कहाँ से दिखाई देंगे। बहुत ज़्यादा तो डर के रहना होता है, बहुत ज़्यादा डर। पिताजी से डर मांगो कि मुझे पिताजी मुझे डर लगे कि मैं कोई गलती ना कर दूं। पिताजी से सब कुछ मांग लो, पिताजी तो आपके पास ही तो रहते हैं, मांग लो जो भी मांग सकते हो, कितना भी मांग लो। क्या पिताजी देंगे नहीं? देंगे। मंगते बनो, भिखारी बनना पड़ता है। मैं भिखारी बनी हूँ, हाय दे दो, हाय ये दे दो, हाय ये दे दो, दीनता दे दो, नम्रता दे दो, मालिक गुलाम बना लो, अपने हाथों की कठपुतली बना लो, अपने चरणों की धूल बना लो, अपने चरणों से दूर मत करना, मैं मर जाऊंगी, मैं जी नहीं पाऊंगी। पिताजी आप आओ, पिताजी प्रकट हो जाओ, पिताजी आपके पास रहना है, पिताजी मैं नहीं जी सकती आपके बिना। तो ये बातें पिताजी से करनी पड़ती हैं।
पहले तो पिताजी को अपने पास मानो, अपने अंदर मानो। सौ परसेंट पिताजी अंदर बैठे हैं, उनको मानो। जब मानोगे तो ही बात करोगे। लगता है पिताजी सुनते नहीं हैं, जब सुनते हैं, अगर आपको लगता है सुनते हैं तो सुनाओ ना, फिर मनाओ ना पिताजी को, तो मान जाएंगे। अगर हम रोज रोज मनाएंगे, रोज रोज हम ध्यान में बैठेंगे।